बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य का पाठ दो, रानी चींटी। बच्चों, हम इस पाठ को पढ़ चुके हैं और इससे संबंधित हम प्रश्न उत्तर भी कर चुके हैं, लेकिन आज हम इस पाठ को पुनः पढ़ेंगे और सभी पढ़े हुए पाठों को पुनः दें दोबारा से पढ़ेंगे। आइए पाठ को पढ़ते हैं। एक था जंगल, उसमें एक घमंडी शेर रहता था। शेर को अपने बल पर बहुत घमंड था। वह सभी को अपने से छोटा समझता था। एक दिन उसने घोषणा करवाई कि सभी लोग उसे आकर प्रणाम करें। अगले दिन एक एक करके सभी जानवर शेर महाराज को प्रणाम करने आए। शेर ने इधर उधर देखा और बोला, अरे चींटियाँ नहीं आई अभी तक। खरगोश अपनी आदत के अनुसार बोला, महाराज वे तो हमेशा देर से ही आती हैं। बच्चों, एक जंगल था, उसमें एक घमंडी शेर रहता था और शेर को अपनी ताकत पर बहुत ज़्यादा घमंड था और सबको वह अपने से छोटा ही समझता था। अपने आप को सबसे बड़ा दिखाता था और सबको अपने से छोटा समझता था। एक दिन उसने सभी जंग जो है सभी जंगल के जानवरों में घोषणा करवाई कि सभी लोग आकर मुझको प्रणाम करें। अगले दिन जैसे ही सुबह हुई, जंगल के सभी जानवर शेर के पास आए और उनको प्रणाम किया, लेकिन चींटी वहाँ पर नहीं आ पाई थी। शेर को बहुत गुस्सा आया, शेर क्रोधित हो गया और उन उसने कहा, अरे चींटियाँ नहीं आई हैं अभी? तो खरगोश क्या था, जो कि अपनी आदत से बहुत ही मजबूर था, यानी क्या कहते हैं उसको, चुगली करना।
शेर की आदत खरगोश की आदत थी चुगली करना और उसने कहा कि अरे महाराज, चींटियाँ तो अभी नहीं आई हैं, वो तो हमेशा देर से ही आती हैं। खरगोश के इतना बोलते ही जो है, फिर देखिए आगे क्या हुआ। लोमड़ी बोली, जल्दी पहुँचना उनके बस की बात नहीं है। यह सुनकर सभी जानवर हंस पड़े। शेर लाल पीला हो गया। तब तक रानी चींटी अपनी सेना के साथ वहाँ आ गई। खरगोश ने जब यह बात कही कि अरे उनकी तो आदत ही है हमेशा देर से पहुँचना, तो खरगोश की बात को सुनकर लोमड़ी ने कहा कि हाँ हाँ भाई, वह तो जल्दी पहुँच ही नहीं सकती हैं क्योंकि वह बहुत धीरे धीरे चलती हैं। और इतना कहते ही जो है सभी जानवर हंसने लगे। तभी तक जो और सबकी बात को सुनकर सबको हँसते हुए देखकर शेर क्या हुआ, बहुत क्रोधित हो गया। तभी तक वहाँ पर रानी चींटी अपनी सेना के साथ पहुँच आई। शेर बोला, कभी तो समय से आया करो, हमेशा देर से ही आती हो। रानी चींटी बोली, महाराज, रास्ते में बारिश का पानी भरा हुआ था, इसलिए हमें आने में थोड़ी सी देर हो गई।